जय हिंद दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने दो वीडियो के माध्यम से 2011 टेट की परीक्षा में पर्यावरण अध्ययन के जितने भी प्रश्न आए हुए थे उनको पूरी व्याख्या के साथ हल किया और आज इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हैं यूपी टेट 2013 में जो भी ईवीएस के प्रश्न आए हुए हैं उनको हल करेंगे, ठीक है। और आप सभी दोस्तों से एक अनुरोध और भी है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे आने वाली जितनी भी वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है। तो इस प्रश्न को हल करने से पहले हम ये जान लें कि हमारे कितने ऐसे राज्य हैं जो समुद्री सीमा बनाते हैं। तो ये जो हरा वाला भाग हम देख रहे हैं ये हमारा क्या है, ये जलीय भाग है, ठीक है, ये समुद्र है और इसी से जितने राज्य सीमा बनाते हैं वो जलीय समुद्री सीमा बनाते हैं। तो पश्चिमी तट पर हम देखते हैं ये हमारा हो गया पीला वाला गुजरात, ये हमारा हो गया महाराष्ट्र और ये छोटा सा हमारा हो गया गोवा, ये हमारा हो गया कर्नाटका और केरला। कहने का मतलब कुल पांच राज्य ऐसे हैं जो पश्चिमी तट पर समुद्री सीमा बनाते हैं। पूर्वी तट पर देखते हैं तो हमारा ये हो गया तमिलनाडु, ये हो गया हमारा आंध्र प्रदेश, ये हो गया उड़ीसा और ये हो गया वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल कहना करते हो गया टोटल चार राज्य ऐसे हैं जो पूर्वी तट पर जलीय सीमा बनाते हैं। इसी के साथ हम ये भी देख लेते हैं कि कौन सा ऐसा राज्य है जो सबसे लंबी जलीय सीमा बनाता है। तो ये हमारा क्या है, गुजरात, और सबसे छोटी जलीय सीमा बनाता है ये हमारा क्या हो गया, गोवा। तो सबसे लंबी और सबसे छोटी सीमा बनाने वाले दो राज्य हैं, एक गुजरात सबसे छोटी बनाने वाला गोवा। हम प्रश्न पर अपने आते हैं। हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा हमारा राजस्थान, क्योंकि अभी हमने देखा गुजरात सबसे लंबी जलीय सीमा बना रहा है और गोवा सबसे छोटी जलीय सीमा बना रहा है और महाराष्ट्र भी जलीय सीमा बनाता है। अगला प्रश्न हम देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, किसी नदी के प्रदूषण स्तर की माप की जाती है। किसी नदी का प्रदूषण स्तर मापने के लिए हम ये देखते हैं कि उसमें ऑक्सीजन की डिमांड कितनी है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड BOD, इसका फुल फॉर्म होता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। यदि ये BOD किसी नदी की बढ़ती जाती है या ज़्यादा होती है तो ये कहा जाता है वो नदी प्रदूषित है। तो ये BOD बढ़ती क्यों है? तो हम देखते हैं कि जिन शहरों के बीच से नदियां गुजरती है उस शहरों का पूरा का पूरा सीवेज उस नदी में डाल दिया जाता है। सी, सीवेज में क्या होता है, हमारे ज़्यादातर फिशेस होते हैं, मतलब हमारे मल मूत्र होते हैं और ये ऑर्गेनिक पदार्थ हैं। ये पदार्थ को खाने के लिए क्या होता है, नदी में फिर बैक्टीरिया बढ़ने लगते हैं। ये एक नदी है जिसमें एक सीवेज किसी शहर का डाल दिया गया। अब इस नदी में क्या होगा, सीवेज के पड़ने से इसमें ऑर्गेनिक मतलब ऑर्गेनिक पदार्थ की मात्रा बढ़ेगी। जब ये ऑर्गेनिक पदार्थ की मात्रा बढ़ती है तो इसको खाने वालों की भी संख्या बढ़ेगी, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया की संख्या इसमें बढ़ेगी। बैक्टीरिया क्या करेंगे, इनको खाएंगे तो है ही, साथ में अपना रिप्रोडक्शन करेंगे, अपनी संख्या बढ़ाएंगे और ज़्यादा मात्रा में हो जाएंगे। और बैक्टीरिया करते क्या है, सांस भी लेते हैं। जब ये ज़्यादा मात्रा में होंगे और सांस लेंगे तो ये क्या करेंगे, जो इस पानी में ऑक्सीजन डिजॉल्व घुली हुई ऑक्सीजन है उसको ये एब्जॉर्ब करते चले जाएंगे। जब ये ज़्यादा मात्रा में ऑक्सीजन को ये सांस लेने में अपने प्रयोग करेंगे तो बाकी जो जलीय जंतु हैं उनको सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की मात्रा कम पड़ जाएगी और डिमांड ऑक्सीजन की बढ़ती जाएगी। और एक समय आ, आ जाएगा तो इसमें ऑक्सीजन की मात्रा जीरो हो जाएगी और ये पूरी की पूरी नदी प्रदूषित हो जाएगी। उस समय BOD सबसे ज़्यादा होगा, डिमांड सबसे ज़्यादा, क्योंकि सप्लाई जीरो हो चुकी है। तो किसी नदी का प्रदूषण स्तर मापने के लिए क्या देखा जाता है, BOD, उस नदी का BOD कितना ज़्यादा है। ठीक है, अगला प्रश्न हम देखते हैं, वायरस संक्रमण से होने वाला रोग है। वायरस संक्रमण से कौन सा रोग होता है, ये होता है हमारा जुकाम। क्योंकि हम देखते हैं टाइफाइड और कॉलरा, ये दोनों रोग किसकी वजह से होते हैं, बैक्टीरिया की वजह से। टाइफाइड और कॉलरा ये बैक्टीरिया की वजह से होते हैं और हमारी आंत को प्रभावित करते हैं। ठीक है, मलेरिया जो होता है एक प्रोटोजोआ की वजह से होता है, ये हमारा प्रोटोजोआ की वजह से होता है। तो हमारा सही उत्तर क्या हो गया, जुकाम। जुकाम किसकी वजह से होता है, वायरस की वजह से होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। सबसे महत्वपूर्ण की बात यहाँ हो रही है, ठीक है, नहीं तो ऐसे तापमान, आर्द्रता, पवन, वृष्टि सब प्रभावित करते हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है वृष्टि। यदि वर्षा नहीं होती है तो सूखा पड़ जाता है और फिर हम फसलों को उगा नहीं सकते। ठीक है, और यदि वर्षा ज़्यादा मात्रा में हो जाती है तो बाढ़ की स्थिति में सभी फसल हमारे नष्ट हो जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाला तत्व कौन सा है हमारा, वृष्टि, या जिसे कह सकते हैं हम वर्षा। ठीक, हम अगला प्रश्न देखते हैं, वायुमंडल में सबसे ठंडी परत कौन सी है। ठीक है, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है। हमारा जो वायुमंडल है उसको कई परतों में विभाजित किया गया है। ठीक है, ऊंचाई के आधार पे हम उसको एक इमेज के आधार पे देखें कि ये हमारा क्या हो गया, ये हमारी पृथ्वी हो गई और पृथ्वी के ठीक ऊपर हमारा क्या पाया जाता है, ट्रोपोस्फीयर, जिसे कहा जाता है क्षोभ मंडल। और इसी क्षोभ मंडल में क्या होता है कि सभी घटनाएं, बादल का बनना, वर्षा का होना, कुहासा पड़ना या ओलावृष्टि होना, ये सभी बिजली का चमकना, ये सभी क्रियाएं जो होती हैं हमारी ये क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फीयर में होती हैं। और क्षोभ मंडल में जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तो तापमान क्या होता है, घटता जाता है। एक किलोमीटर अगर हम अपनी पृथ्वी तल से एक किलोमीटर ऊपर जाते हैं तो छः डिग्री तापमान घट जाता है। और लेकिन जब हम ट्रोपोस्फीयर से ऊपर जाते हैं, मतलब हम स्ट्रेटोस्फीयर में आते हैं, समताप मंडल में आते हैं तो यहाँ क्या होता है, तापमान घटना ना हो, तापमान फिर से बढ़ना शुरू हो जाता है, माइनस माइनस साठ से वो माइनस पाँच पे पहुंच जाता है। और ये जो आपका समताप मंडल होता है, इसी में हमारी ओजोन गैसें पाई जाती हैं, जो कि सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती हैं। और इसी मंडल में, मतलब समताप मंडल ही सबसे उपयुक्त होता है वायुयान को उड़ाने के लिए, ठीक है। उसके ऊपर जब हम जाते हैं तो एक बार फिर से वायुमंडल का तापमान घटना शुरू हो जाता है और ये घटते घटते कहाँ तक चला जाता है, पंचानवे डिग्री सेल्सियस, माइनस पंचानवे डिग्री सेल्सियस तक। ये हमारा होता है मध्य मंडल, जिसे कहते हैं हम मेसोस्फीयर। और इसके बाद फिर से सूर्य हमारे वायुमंडल का तापमान बढ़ना शुरू होता है और थर्मोस्फीयर में ये वह एक हज़ार डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। तो हम ये देखेंगे कि क्षोभ मंडल में तापमान घटता है, समताप मंडल में बढ़ता है और मध्य मंडल में सबसे ज़्यादा घट जाता है, ठीक है, माइनस पंचानवे तक पहुंच जाता है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा इसमें सही हो जाएगा, मध्य मंडल, जिसे मीजोस्फीयर कहते हैं। इस मंडल में क्या होता है, तापमान सबसे कम होता है, ठीक। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? इसमें कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? तो हमारी जो ग्रीन हाउस गैस है उसमें मुख्य रूप से हमारा है C O two, C H four, C F C मतलब क्लोरोफ्लोरोकार्बन, और हमारा हो गया N two O nitrous oxide. ये हमारी क्या है, मुख्य रूप से जो ग्रीन हाउस गैसें हैं। ग्रीन हाउस गैसें क्या होती हैं? वे गैसें होती हैं जिनकी मात्रा यदि हमारे वायुमंडल में बढ़ती है तो पृथ्वी का, संपूर्ण पृथ्वी का तापमान क्या होता है, बढ़ता जाता है। तो इस ऑप्शनों को अगर देखें तो इसमें हमारा सही हो जाएगा कौन सा, मेथेन। मेथेन क्या एक ग्रीन हाउस गैस है, क्योंकि जो सल्फर डाइऑक्साइड है ये तो अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी होता है। सर एस ओ टू जब जल से क्रिया करता है एच टू ओ से, तो वह H two S O four बनाता है, जो एक एसिड है। ऑक्सीजन हम सांस लेने में उपयोग करते हैं, आर्गन क्या है, एक अक्रिय गैस है, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ? यह शुरू हुआ एक अप्रैल एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर में। एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर में यह जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, जो कि अब उत्तराखंड में है, वहां पर प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई प्रोजेक्ट टाइगर को बचाने के लिए। कब? एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, पृथ्वी तल पर उस काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं जो 180 डिग्री मेरिडियन यामोत्तर पर खींची गई है? वह काल्पनिक रेखा क्या कहा जाता है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, क्योंकि यही रेखा वो होती है जो तिथि का निर्धारण करती है। तो 180 डिग्री मेरिडियन यामोत्तर पर खींची गई रेखा क्या होती है? हमारी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा होती है, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखें, निम्नलिखित में से किस राज्य में गल्फ ऑफ मन्नार मरीन राष्ट्रीय पार्क स्थित है, ठीक है। गल्फ ऑफ मन्नार मरीन राष्ट्रीय पार्क, हम एक बार अपना पूरे दक्षिण भारत का नक्शा देखते हैं। ये हमारा हो गया दक्षिण भारत, ठीक है, और यहाँ पर हमारा हो गया तमिलनाडु, ठीक है, जो सबसे दक्षिणी राज्य है, ठीक। और यहाँ पर हमारा हो गया श्रीलंका। तो ये तमिलनाडु का कुछ भाग है, ये समुद्र में आगे की तरफ बढ़ा है, ठीक है। यहाँ थोड़ा आगे बढ़ते हमें रामेश्वरम मिलता है, और आगे बढ़ते हैं तो हमें धनुषकोट मिलती है, ठीक है। तो धनुषकोट के बगल में ही क्या है हमारा, धनुषकोट के बगल में ही हमारा क्या है, गल्फ ऑफ मन्नार मरीन राष्ट्रीय पार्क। तो ये किसका हिस्सा हुआ हमारा, तमिलनाडु का, ठीक है। गल्फ ऑफ मन्नार मरीन राष्ट्रीय पार्क किसका हिस्सा हुआ, तमिलनाडु का, क्योंकि ये इधर ही क्या है आपकी मन्नार की, मन्नार की खाड़ी, ठीक है, मन्नार की खाड़ी भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है, ठीक है। और वहीं बीच में आपका क्या है, गल्फ ऑफ मन्नार मरीन राष्ट्रीय पार्क। अगला प्रश्न देखते हैं, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में लिंगानुपात है। लिंगानुपात क्या होता है, 1000 पुरुषों पर महिलाओं की कितनी संख्या है। तो 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी थी, 940, ठीक है, 940, पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक प्राणी को किसान का मित्र कहा जाता है? किसान का मित्र किसे कहा जाता है, केचुआ को, ठीक है। केचुआ क्या करता है, ये जमीन से मिट्टी को खोदकर बाहर लाता है, उसकी जमीन को पोरस करता है, जिसमें हवाएं जाती हैं और जो हमारी जमीन होती है वो और भी ज़्यादा उर्वरक हो जाती है, ठीक है। दोस्तों आपसे अनुरोध है, यदि आप लोग को इस संबंध में कोई विचार आ रहे हों तो आप उसको कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो प्लीज़ जितना ज़्यादा आप कमेंट करेंगे उतनी ज़्यादा हम आपसे इंटरेक्ट हो पाएंगे, आपकी बातों को समझ पाएंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में नीचे कमेंट करिए, जिससे हम जान पाएँ कि हमें और आगे कितना ज़्यादा डिस्क्रिप्शन देना है या कितना कम किसी भी क्वेश्चन को डिस्क्राइब करना है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको कमेंट के माध्यम माध्यम से आप हमें बताते रहें। हम अगला प्रश्न देखते हैं, पर्यावरण को बचाने के लिए chipko andolan से कौन सा राज्य जुड़ा है? ये वही राज्य है जिसमें प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया था, उत्तराखंड, ठीक है। ये भी कब शुरू किया गया? 1973 में। 1973 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उत्तराखंड के लिए। दो महत्वपूर्ण कार्य हुए, एक तो chipko andolan. chipko andolan किसके नेतृत्व में शुरू हुआ था ये पूछा जाता है, तो सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट, ये दोनों लोगों के नेतृत्व में क्या हुआ था, ये chipko andolan उन्नीस में उत्तराखंड के चमोली जिले में शुरू किया गया था, ठीक है। और उत्तराखंड में 1973 में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में क्या हुआ, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई थी। ये दोनों चीज़ें 1973 में उत्तराखंड में हुई थी, ठीक। अगला प्रश्न हम देखें, जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। जीवों का व्यवहार जो होता है इसका अध्ययन किया जाता है इथोलॉजी, ठीक है। जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है किसमें, इथोलॉजी में। अगला प्रश्न है, समुद्री शैवाल किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? समुद्री जो शैवाल होते हैं वो आयोडीन के महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं, जिसमें सभी उनमें जो शैवाल हैं उनमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है हमारा लेमिनेरिया, लेमिनेरिया। इससे क्या होता है, आयोडीन को निष्कासित किया जाता है। तो समुद्री शैवाल किसका महत्वपूर्ण स्रोत है, आयोडीन। और आयोडीन की कमी से होने वाला रोग क्या है, घेंघा। अगर आयोडीन की मात्रा हमारे नमक में कम होती है तो घेंघा रोग हो जाता है, जिसमें हमारी जो थायराइड ग्रंथि होती है ये हमारी ये सूज जाती है, ठीक है, इसे घेंघा रोग कहा जाता है। और अगला प्रश्न हमारा है, आखिरी प्रश्न, लाइकेन है। लाइकेन क्या है, एक प्रकार का सहजीवी है, ठीक है। जब शैवाल, शैवाल और दूसरा क्या आपका होता है, कवक, ठीक है, शैवाल और कवक एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, तो ये होता है सहजीवता, ठीक है, ये होती है सहजीवता, और इसी को कहा जाता है लाइकेन। और लाइकेन वहीं उगते हैं जहाँ पे प्रदूषण नहीं होता। कहने का मतलब यदि वो जगह प्रदूषित है वहाँ तो लाइकेन नहीं उगेंगे। लाइकेन एक सहजीवी की भूमिका में रहते हैं और ये शैवाल और कवक के बीच में सहजीवन को दर्शाते हैं, ठीक है। ये हमारा आखिरी प्रश्न था आज का। और दोस्तों आप लोगों से एक बार फिर से अनुरोध है कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में, अपने जितने भी ग्रुप है उसमें शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देखें, ठीक है। इसी के साथ हम विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।